Hey guys, welcome back to our channel Shan auto. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे अफोर्डेबल सेगमेंट के बारे में बात करने वाले हैं जिन बाइकों का ओवरऑल लुक काफ़ी अट्रैक्टिव है, पावर काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं एंड माइलेज भी काफ़ी अच्छी है, यानी कि 150 से 160 सीसी सेगमेंट। सो आज के इस वीडियो में हम इंडियन मार्केट की अपकमिंग कुछ 150 से 160 सीसी सेगमेंट के बाइकों के बारे में बात करने वाले हैं, जो आपको इस साल के एंड तक लॉन्च होते हुए देखने को मिलने वाला है। तो लिस्ट में सबसे पहले है हीरो का एक्सट्रीम 160R, जिसे कंपनी बहुत ही जल्द 14 जून को ही लॉन्च कर देगी। बेसिकली एक्सट्रीम 160R एक ऐसा मॉडल है जिसमें फीचर्स काफ़ी एडवांस है एंड ये सेगमेंट के अकॉर्डिंग पावर और माइलेज भी काफ़ी अच्छी खासी दे देती है। लेकिन फिलहाल मार्केट में लोअर सीसी सेगमेंट में भी कंपटीशन काफ़ी बढ़ चुका है, जिसके लिए कंपनी अपने एक्सट्रीम 160R को अपग्रेड करके रीलॉन्च करना चाहती है। ऑल न्यू एक्सट्रीम 160R के ओवरऑल लुक, मीटर कंसोल और इंजन में काफ़ी सारे चेंजेस किए जाने वाले हैं। पावर के लिए यहाँ आपको एक 163 सीसी की इंजन का यूज़ किया जाएगा, जो मैक्सिमम आपको 15 bhp तक की पावर और 14 Nm तक का टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। लेकिन इसके न्यू अपग्रेडेड वर्जन में एक फोर वाल्व वाला इंजन का यूज़ किया जा रहा है ताकि इसका परफॉर्मेंस पहले से बेहतर देखने को मिल जाए। इसके अलावा आपको बाइक में एलईडी लाइटिंग्स देखने को मिल जाएंगी, स्क्वायर से फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल होगा, एलॉय व्हील्स होंगे और सेफ्टी के लिए डुअल चैनल एबीएस का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और सबसे बड़ा चेंज बाइक के सस्पेंशन सेटअप में किया जा रहा है। ऑल न्यू एक्सट्रीम 160R के अंदर अब आपको यूएसडी फ्रंट फॉक का यूज़ देखने को मिल जाएगा। साथ ही बाइक में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और टर्न बाय टर्न नेविगेशन जैसे कुछ एडवांस फीचर्स भी ऐड कर दिए गए हैं। यही सब अपग्रेड्स के कारण अब बाइक का price seven to ten thousand increase होने वाला है। लिस्ट की नेक्स्ट मॉडल है हीरो हंक 160R, जो एक टाइम पे इंडियन मार्केट की एक काफ़ी पॉपुलर मॉडल हुआ करती थी एंड इसे अब कंपनी फिर से रीलॉन्च करने जा रही है। ऑल न्यू हीरो हंक के अंदर अब आपको एक्सट्रीम 160R वाला इंजन दिया जाएगा, यानी कि 160 सीसी की single cylinder four stroke air cooling system वाला इंजन, जो लगभग 15 bhp तक की पावर और 14 Nm तक का टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। बट बाइक के पावर और परफॉर्मेंस को थोड़ा बेहतर बनाने के लिए इंजन को पहले से डीट्यून किया जा सकता है।
इंजन के साथ साथ बाइक का ओवरऑल लुक भी ओल्ड एक्सट्रीम 160R से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड रहने वाला है। जैसे बाइक की टैंक का design, tank shrouds, alloy wheels, headlight etcetera सभी आपको ओल्ड एक्सट्रीम 160R जैसा ही सेम दिया जाएगा। बाइक में सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए सिंगल चैनल एबीएस दिया जा रहा है। LED tail light, halogen headlight और सस्पेंशन का काम करने के लिए फ्रंट की तरफ telescopic front fork and rear में मोनोशॉक यूनिट का यूज़ किया जाएगा। इसके अलावा बाइक में एक फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल भी होगा, जिसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और हीरो की स्मार्ट एक्स कनेक्ट जैसे कुछ एडवांस फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। इन सभी फीचर्स के साथ बाइक आपको इस साल के एंड तक लॉन्च होती हुई देखने को मिलने वाली है। लिस्ट के नेक्स्ट मॉडल है होंडा की C B R one fifty R, जिसके डिज़ाइन पेटेंट को 2022 में ही फाइल कर दिया गया था और अब फाइनली इस बाइक को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाने वाला है, जो लॉन्च के बाद से ही आर फिफ्टीन वर्जन फोर से कंप्लीट करेगी, क्योंकि दोनों ही बाइकों के पावर ऑलमोस्ट सेम है एंड दोनों का ही लुक काफ़ी एग्रेसिव है। शुरू करते हैं बाइक के इंजन से। तो होंडा की C B R one fifty R में एक 149.16 सीसी की सिंगल सिलेंडर इंजन देखने को मिलने वाला है, जो 17.1 bhp तक की मैक्सिमम पावर और 14 Nm तक का टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है सिक्स स्पीड गियरबॉक्स के साथ। बाकी आपको इस बाइक में सेफ्टी के लिए डुअल चैनल एबीएस दिया जा रहा है। सस्पेंशन के लिए फ्रंट की तरफ यूएसडी फ्रंट फॉक, रियर में मोनोशॉक यूनिट होगी, ऑल एलईडी लाइटिंग्स का सेटअप दिया जाएगा और एक फुल्ली डिजिटल कंसोल भी होने वाला है, जिसमें बाइक के सारे मेजर इंफॉर्मेशन शो हो जाएंगी। बाइक का ओवरऑल लुक होंडा की C B R two fifty R R से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड रहने वाला है, जिसके फ्रंट में 100 बाई एटी एम एम के और पीछे की तरफ 130 बाई 70 एम एम के टायर्स दिए जा रहे हैं, जो मेरे हिसाब से उतने ज़्यादा वाइड नहीं है। 160 सीसी सेगमेंट में होंडा की C B R one fifty R आपको अक्टूबर से नवंबर के बीच लॉन्च होती हुई देखने को मिलने वाली है, वो भी 1.60 से 1.70 थाउजेंड एक शोरूम प्राइस रेंज के अराउंड। लिस्ट की नेक्स्ट मॉडल है X S R one fifty five, Yamaha की एक मोस्ट वांटेड मॉडल। यामाहा लगभग अपने सारे बाइकों को इंडिया में ऑलरेडी लॉन्च कर चुकी है, बस ये रेट्रो मॉडल ही काफ़ी टाइम से वेटिंग में है, जो आपको लगभग 2024 में ही लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएगा।
बाकी तो आपको पता ही है कि कंपनी इस बाइक में अपने आर फिफ्टीन वर्जन फोर वाला 155 सीसी के इंजन का यूज़ करने वाली है। बट पावर आपको इसमें थोड़ा ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। लगभग 19.3 bhp तक की पावर और 14.7 Nm तक का टॉर्क। फीचर्स में आपको इस बाइक के अंदर डुअल चैनल एबीएस दिया जा रहा है। वीवीए टेक्नोलॉजी होगी, सिक्स स्पीड गियर बॉक्स होगा। फ्रंट की तरफ़ सस्पेंशन का काम करने के लिए यूएसडी फ्रंट फॉक और रियर में मोनोशॉक यूनिट होगी। ऑल एलईडी लाइटिंग्स का सेटअप दिया जाएगा और एक Bluetooth connected fully digital round shape meter console भी होने वाला है, जिसमें बाइक के सारे मेजर इंफॉर्मेशन शो हो जाएँगे। सो, दोस्तों, अगर ये बाइक इंडिया में लॉन्च होती है तो इसका प्राइस 1.80 थाउज़ेंड के अराउंड ही रखा जाएगा।